नमस्कार बच्चों, आज का पाठ नाना साहेब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया। यह पाठ एक छोटी लड़की की कहानी है और वास्तविक कहानी है जिसे अंग्रेज़ों ने भस्म कर दिया था अग्नि में जला करके, यानी कि उसे जिंदा जला दिया गया था अंग्रेज़ों के द्वारा। और यही कारण है कि इस छोटी लड़की का नाम आज बहुत ही आदर से लिया जाता है और इसे देशभक्तों की श्रेणी में गिना जाता है। यह पाठ जो है इस आपकी पुस्तक में इसलिए रखा गया है जिससे कि आपको जानकारी मिल सके कि हमें आज़ादी दिलाने के लिए किस प्रकार से बच्चों ने भी अपने प्राण दे दिए थे। यह उस समय की बात है जब अठारह सौ सत्तावन में नाना साहेब कानपुर में, कानपुर कहाँ है? यूपी में भीषण नरसंहार हुआ था वहाँ। भीषण नरसंहार किसे कहते हैं? बहुत सारे लोगों को मार दिया गया था। और उस समय पर नाना साहेब नाम के जो व्यक्ति हैं वो असफल हो गए थे और वहाँ से भागने लगे थे। लेकिन भागते हुए अपनी बेटी को साथ में ले जाना संभव नहीं था, इसलिए उनकी बेटी वहीं रह गई थी और महल में रह गई थी। देवी मैना के पिताजी जो थे उनका महल बिठूर में था, नाना साहेब जी का महल बिठूर में था। और उसके जो बाद जो घटना हुई उसमें ये हुआ कि अंग्रेज अधिकारियों ने उस निरपराध बच्ची को आग में जला दिया। उसका कोई अपराध नहीं था। और उस दृश्य को यदि कोई देखता, कठोर से कठोर हृदय वाला भी यदि कोई देखता तो उसे इतना बुरा लगता और उसका हृदय पिघल जाता इस निरीह घटना को देख करके। कानपुर पर कब्जा जब हुआ था उसके बाद अंग्रेज सेना बिठूर के महल की ओर जा रही थी, यानी कि कानपुर पर उन्होंने अपना कब्जा जमा लिया था, अपना अधिकार जमा लिया था। उसके बाद वो बिठूर की ओर बढ़ रहे थे। वहाँ पर उन्होंने महल को लूटा, किंतु लूटने में उनके हाथ में संपत्ति बहुत कम साथ में लगी। फिर उन्होंने सोचा कि महल पर तोप के गोले दाग करके और इसे नष्ट कर देते हैं ताकि जो भी संपत्ति है वो उन्हें मिल जाए। लेकिन जब वो लोग ऐसा कर रहे थे तो महल के बरामदे में एक सुंदर बालिका आकर के खड़ी हो गई और उसने अंग्रेज सेना को ऐसा करने से मना किया और कहा कि महल तो जिंदा तो है नहीं, आप इसे नष्ट करके क्या लेंगे, महल ने किसी का क्या बिगाड़ा है।
और उन्होंने, उसने अंग्रेज़ सेनापति हे से महल की रक्षा करने के लिए कहा। लेकिन सेनापति हे ने ये कहा कि मैं ऐसा नहीं कर सकता, तुम्हारे महल को मैं नहीं बचा सकता। तो देवी मैना तर्क देते हुए कहती है कि तुम्हारी जो बेटी है वो मेरे साथ पढ़ी हुई है और मैं उससे बहुत मित्रवत व्यवहार करती थी, उसकी फ्रेंड थी मैं। तो यह सुन कर के सेनापति का हृदय पसीज जाता है और उसे थोड़ी दया आ जाती है और वह मैना को पहचान भी जाते हैं। तब उसे उसके प्राणों की रक्षा करने का वचन भी देते हैं। लेकिन उसी समय सेनापति जनरल आउट्रम आ जाते हैं और वह कहते हैं कि महल को अभी तक उड़ाया क्यों नहीं है। तो हे ने उनसे महल को नहीं उड़ाने का हाँ, विनती करते हैं जनरल हे, लेकिन आउट्रम नहीं मानते हैं और उन्होंने सेना को महल का द्वार तोड़ करके अंदर जाने का आदेश दे दिया। हे के जाने के बाद मैना भी कहीं छुप गई और सैनिकों ने उसे ढूँढने का प्रयास किया, लेकिन वह नहीं मिली। और उसी समय एक तार आया, यानी कि संदेशा आया कि इस महल को ख़त्म कर दिया जाए और देखते ही देखते महल पर तोप के गोले बरसा दिए गए। इस प्रकार से देवी मैना का कहीं पता नहीं चला। लेकिन कुछ समय बाद वह मलबे के ढेर पर बैठी हुई रो रही थी। उसकी आवाज़ सुनकर के अंग्रेज़ सैनिक वहाँ आ गए और वह केवल रो रही थी क्योंकि उसे बहुत दुख हो रहा था अपने पिताजी के महल के नष्ट होने का। फिर वहाँ पर जनरल आउट्रम आ जाता है और मैना को पहचान लेता है, उसे गिरफ्तार कर लेता है। इतने पर भी मैना डरती नहीं है और कहती है कि मुझे जी भर के रो लेने दीजिए, लेकिन उसे कानपुर के किले में कैद कर दिया गया। अगले दिन एक पेपर में ये छपाया गया कि उनकी एकमात्र कन्या, नाना साहेब की एकमात्र कन्या धधकती हुई आग में जलाकर भस्म कर दी गई, यानी कि उसे जलाकर मार दिया गया। यह हृदय विदारक घटना उस बालिका के साथ उस समय अंग्रेज सैनिकों के द्वारा की गई। भीषण अग्नि में वह बिल्कुल शांत और सरल मूर्ति की तरह बनी रही और उस अनुपम बालिका को जलती देखकर सबने उसे देवी समझ करके प्रणाम किया। यह कानपुर के एक समाचार पत्र जिसका नाम बाखर था, उसमें छपा था।
इस प्रकार से यह बालिका के क्रांतिकारी रूप का प्रतीक है, जिसमें उसकी अंग्रेज़ सैनिकों के द्वारा उसे निरपराध रूप से, उसका कोई अपराध नहीं था, फिर भी उसकी हत्या कर दी गई थी, वह भी ज़िंदा जला करके। उसका कसूर बस इतना था कि वह स्वतंत्रता सेनानी नाना साहेब जी की बेटी थी और नाना साहेब से बदला लेने के लिए उन्होंने उसे जीवित ही आग में जला दिया था और यह अंग्रेज़ों का एक अमानवीय और नीच कर्म था। बालिका का कोई कसूर नहीं था, फिर भी उसके साथ ऐसा व्यवहार करना कायरता का सबसे बड़ा प्रमाण है। बालिका ने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा था और सैनिक बहुत ज़्यादा संख्या में थे। पाठ की भाषा सरल और सहज है और यहाँ पर नाना साहेब जी की देशभक्ति, बहादुरी का भी उल्लेख आपको देखने को मिलता है। उस समय पर अठारह सौ सत्तावन में नाना साहेब अंग्रेज़ों की आंख का कांटा बन गए थे, इसीलिए उन्होंने ऐसा किया था कि उनकी बेटी को जला करके भस्म कर दिया था, उसकी निर्ममतापूर्ण हत्या कर दी थी। मैं आपको यहाँ पर कुछ टिप्स देना चाहूँगी। आप हमेशा हिंदी के जो लिटरेचर के वर्ड्स हैं लिखते समय उन्हीं का प्रयोग कीजिए और लोकल भाषा के शब्दों का प्रयोग ना कीजिए, तो फिर आपके आंसर्स बहुत अच्छे से बन करके उभरेंगे।